हे गाइस देखो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो बोलते हैं सर ये स्टॉक्स तो multibagger बन चुका, ऑलरेडी बन चुका है। तो 14 ऐसे स्टॉक्स हैं जो लगभग आने वाले दिनों में काफ़ी ज़्यादा महँगा होने वाले हैं। अब वो इस कदर महँगा हो जाएँगे कि लोग ये सोचेंगे काश मैंने एक शेयर पहले ही खरीद रखा होता, क्योंकि पाँच साल बाद इतना ज़्यादा महँगा हो जाएगा कि लगभग वो बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा, तो लोग खरीदने में भी हिचकिचाएँगे और सोचेंगे काश पहले खरीदा होता, ऐसा फील होना स्टार्ट हो जाएगा आप लोगों को। तो क्यों ना ये 14 स्टॉक्स को पहले रिव्यू कर लिया जाए, पहले ही देख लो, इसमें से जो बेटर लग रहा अपने पैकेट में रख लो, बस बात खत्म हो गई। 14 का 14 नहीं रखना, देखो आपको 14 का 14 नहीं रखना। एक पोर्टफोलियो का मैं आपको बता देना चाहता हूँ, पोर्टफोलियो का ना एक लॉजिक है, एक फॉर्मूला। आप जब भी पोर्टफोलियो बनाते हो तो मैंने बहुत सारे लोगों को देखा कि भाई 50-50 शेयर खरीद लेते हैं। कुछ लोग तो ऐसे हैं जो 100 भी पार कर देते हैं। भाई ऐसा लगता है जैसे कि ये क्रिकेट खेलने कहीं गए हैं। ऐसा नहीं करना है, अपने पोर्टफोलियो में बस 10 से 20 कंपनी ही अपने पोर्टफोलियो में रखना, बस, उससे ज़्यादा नहीं रखना। याद रखो उससे ज़्यादा नहीं रखना है, क्योंकि मिनिमम स्टॉक में मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट करोगे तब जाके आपको रिटर्न मिलेगा। नहीं तो अगर आपके पास 1 करोड़ रुपए है और अगर आपने 100 शेयर खरीद लिया तो याद रखो बहुत गरीब हो आप, बहुत ज़्यादा गरीब हो, क्योंकि आपने 1 रुपया कमाने के लिए 1000 रुपये का इन्वेस्टमेंट कर दिया है। और कुछ लोग ऐसे इंटेलिजेंट लोग हैं जो 1 रुपया कमाने के लिए लगभग 50 रुपये ही इन्वेस्ट करते हैं। लॉजिक समझ रहे हो ना, कमाना दोनों का 1 रुपये ही है, लेकिन कोई 1000 रुपये पे कर रहा है उसी के लिए और कोई 50 रुपये पे कर रहा है। आप सोच लो दोनों में से कौन ज़्यादा बेनिफिट करेगा भविष्य में। तो यही सारी चीज़ है यहाँ पर। अब देखो गवर्नमेंट ने लगभग 1-2 दिन पहले यहाँ पर कंफर्म खबर दे दी है, बता दिया गया ऑफिशियली कि 10,683 करोड़ के आसपास जो है पीएलआई स्कीम का बेनिफिट देखने को मिलेगा। किसको मिलेगा भाई? टेक्सटाइल सेक्टर को मिलेगा। अब टेक्सटाइल में यहाँ पर जो बड़े-बड़े, मैं आपको बता दूं, जो ब्रोकरेज फर्म होते हैं, रिसर्चर होते हैं, ग्लोबल रिसर्चर या एनालिस्ट वगैरह होते हैं, उन्होंने यहाँ पर जो है 14 स्टॉक्स को ढूंढ के निकाला है। देखोगे नीचे में यहाँ देख सकते हैं 14 स्टॉक्स को ढूंढ के निकाला है जिनको बेनिफिट होने वाला है। सही है, बेनिफिट होने वाला है किसकी वजह से? जो 10,000 करोड़ के आसपास, या ज़्यादा बोले 10 या मान लेते हैं 10 या 11, देखो बार बार मैं 10 बोल रहा हूँ तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, आप बोलेगे सर यहाँ पर तो ten thousand six hundred eighty three crore के आसपास है, तो आप समझ जाओ मैं लमसम बात कर रहा हूँ यहाँ पर, बार बार बोलने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है इस वजह से। तो ये 14 स्टॉक्स है, तो मैं 14 स्टॉक्स के बारे में तो नहीं बता पाऊंगा, लेकिन दो चार ऐसे स्टॉक्स हैं जिनके ऊपर हम फोकस करेंगे। हालांकि आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं यहाँ पर। अब इसकी वजह से ना एक और बेनिफिट होने वाला है, लगभग लाखों लोगों को ना न्यू जॉब देखने को मिलेगा। अब अगर एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी तो बहुत अच्छी चीज़ है भाई, एम्प्लॉयमेंट है तभी तो देश है, क्योंकि सभी लोग चाहते हैं कि भाई मुझे भी कहीं ना कहीं जॉब मिल जाए, कहीं ना कहीं कोई ना कोई काम मिल जाए। तो यहाँ पर ये जो देखने को मिलेगा एम्प्लॉयमेंट, न्यू जॉब, बहुत सारे लोग जो है यहाँ पर अच्छी तरीके से काम भी करेंगे और लगभग आने वाले 5-10 सालों तक वो काम करते रहेंगे। तो चारों तरफ से सभी को बेनिफिट होने वाला है, हमारे देश को, पब्लिक को, और बाहर से जो पैसा आएगा वो भी देखने को अच्छा ही रहेगा। और ये बताया जा रहा है ये जो टेक्सटाइल नहीं हर जगह यूज़ किया जाता है, देख सकते हैं agriculture, road, railway track, military, मतलब हर जगह मतलब यूज़ किया जाता है। तो बस तैयार हो जाओ स्क्रीनशॉट लेने के लिए।
यहाँ बताया जा रहा stock to be to benefited from P L I scheme. यहाँ देख सकते हैं ट्रेंड्स रेमंड के पी आर आपको बताया जा रहा है, तीन हो गए यहाँ पर। और नीचे देखोगे तो नीचे में आपको बताया जा रहा होगा, यहाँ पे देख सकते हैं वेल्सपून इंडिया जो लगभग यस्टरडे मैंने बताया था, ये हो गया, सिल्क माइल हो गया, आलोक जो लगभग रिलायंस के लिए काम करती है, ऐसे ही है, अंबिका कॉटन हो गया। और यहाँ पर देख सकते हो अरविंद, बॉम्बे डाइंग, यहाँ देख सकते हो और भी बहुत सारे कंपनी है। तो अगर आप चाहो तो ये सारे कंपनियों का ये ले सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब एक दो कंपनी के बारे में मैं आपको थोड़ी थोड़ी जानकारी देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो अरविंद, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये कंपनी पहले तो बहुत बड़ी multibagger कंपनी थी, लगभग काफ़ी अच्छा इसने जो हज़ारों परसेंट का रिटर्न दे रखा था, देख सकते हैं। एक ऐसा समय आया बहुत ज़्यादा ये कंपनी गिर चुकी है, बहुत ही ज़्यादा। अगर ये चल पड़ी तो हो सकता है काफ़ी बड़ा मुनाफा दे दे, बोलना मुश्किल है कितना, लेकिन बोल सकते हैं कि लगभग ये स्टॉक्स चार सौ पाँच सौ रुपये का था, अभी लगभग जो है स्टॉक 97 में देखने को मिला, 97 रुपीज़ के आसपास देखने को मिला। तो समझते हैं ये कंपनी क्या कैसे है। तो पहले तो देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हो अरविंद लिमिटेड जो है इंटीग्रेटेड टेक्सटाइल कंपनी है, जो कि टेक्सटाइल के सेक्टर में काम करे पिछले लगभग 10 सालों से। और ये बहुत बड़ी कंपनी यहाँ पर देखने को मिला, जो वर्ल्ड में भी आती है ये कंपनी। अगर देखोगे तो कहाँ कहाँ से कितना कितना पैसा जनरेट करती है। सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, ये कंपनी देखोगे तो लगभग पूरे वर्ल्ड में फैला हुआ है, जिसमें से ये पैसा कमाता है 56%, रेवेन्यू लाता है, कहाँ से लाता है तो ये हमारे भारत देश से लाता है। और लगभग जो रेस्ट बचा 44%, ये जो 44 आपको दिख रहा है ये कहाँ से लाता है, एक्सपोर्ट करके लाता है। एक्सपोर्ट कहाँ करता है तो भाई यूएसए, यूके, यहाँ देख सकते हैं यूरोपियन यूनियन, मतलब हर जगह ये बाहर बाहर से भी पैसा लाता है। बहुत अच्छी चीज़ है, मतलब अगर हम ले लें एक तरीके से तो 50-50 भी ले सकते हैं, 50-50% मतलब अगर और इसमें देखो यहाँ पर जो सरकार ने 10,000 करोड़ के आसपास जो पैसा दिया है, ये घर में बैठ के चावल खाने के लिए नहीं दिया, चावल दाल खाने के लिए। सरकार ने बोला चावल दाल बनाओ और लेकिन लेकर जाओ विदेश में। तो ये जो कंपनी है ऑलरेडी फॉरेन Market में लेकर जा रही है यहाँ पर 44%। तो हो सकता है कि और ज़्यादा एक्सपोर्ट करे आने वाले दिनों में, तो हो सकता है कि जितना ज़्यादा एक्सपोर्ट करेगी उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। और ये कंपनी और भी काम करती है, लेकिन टेक्सटाइल बिजनेस से 84% रेवेन्यू जनरेट कर लेती है, बाकी जो बचा कुचा है ऊपर नीचे चेक कर लेती है। थोड़े लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, भाई सर बॉम्बे डाइंग तो रियल स्टेट की बिजनेस है, अब इसको कैसे बेनिफिट होगा? नहीं, रियल स्टेट का है ये बिजनेस माना जाता है, और भी बहुत सारे काम करती है। तो टेक्सटाइल के लिए ये 12% जो रेवेन्यू है इस कंपनी को मिलता है टेक्सटाइल से, मतलब ये कंपनी टेक्सटाइल के लिए भी काम करती है। 2000 करोड़ के आसपास Market कैप है। इसका चार्ट पैटर्न देखने के बाद यही एक फीलिंग आती है टेक्निकली कि ये स्टॉक कभी भी यहाँ से जंप मार सकता है और काफ़ी अच्छा जंप मार सकता है, उसके बाद फिर इसमें गिरावट देखने को मिल सकता है। लेकिन ये कब जंप मारेगा कब गिरेगा बोलना मुश्किल है, क्योंकि चार्ट इसका यहाँ पर देखोगे तो अभी लोअर लेवल पर ही देखने को मिल रहा है। यहाँ पर देखोगे, यहाँ से लेते हैं, यहाँ से लेते हैं, तो देख सकते हो इसको भी कवर कर लिया, इसको भी कवर कर लिया और इसको भी कवर कर लिया। तो हो सकता है यहाँ से भागते हुए नजर आ सकता है, लेकिन कब क्या कैसे बोलना मुश्किल है, क्योंकि रियल स्टेट से इसका ज़्यादा पैसा आता है और केवल 12% के आसपास टेक्सटाइल से आता है।
अब ये ग्रासिम इंडस्ट्री भी है। अब ग्रासिम इंडस्ट्री देख सकते हो, ये बहुत बड़ी कंपनी है, एक लाख करोड़ का Market कैप है। ये छोटी कंपनी नहीं है, बहुत बड़ी कंपनी है। लेकिन मानना पड़ेगा, मैं आपको बोल देता हूँ, ये कंपनी टेक्सटाइल के लिए भी काम करती है, लेकिन बहुत कम मात्रा में, बहुत ज़्यादा तो काम नहीं करती है। इसका और भी बहुत सारे सीमेंट है, ये वो ऐसा वैसा काम करती है, लेकिन हम यहाँ पर केवल डिस्कस करें टेक्सटाइल के बारे में। तो ये इतनी बड़ी कंपनी है, लेकिन फिर भी देखो ये चाहेगी किसी ना किसी तरीके से कि जो सरकार ने दिया है उसको एडवांटेज लेके आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। हालांकि Trident जैसी कंपनी और भी छोटे-छोटे कंपनी है, वो कोशिश कर रही है आगे जाने के लिए, लेकिन ऐसी कंपनी भी जो भी है दस परसेंट मिलेगा उतना ही लेंगे, लेकिन लेंगे क्योंकि ये प्राइवेट है। मैं आपको बता देना चाहता हूँ गवर्नमेंट में और प्राइवेट में क्या फ़र्क होता है। गवर्नमेंट में कोई काम करती है ना, कोई भी काम करेगी तो चलो भाई रहने दो जाने दो, ऐसे कहते हैं, सरकार की जाएगी सरकार की जाएगी। लेकिन प्राइवेट वालों के पास ना रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, अगर आपने थोड़ा भी गलती कर दिया ना तो सुबह सुबह आपको मतलब आपको अच्छा क्लास ले सकते हैं या आपका सैलरी कट कर सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। पब्लिक और प्राइवेट में यही फ़र्क होता है कि जो गवर्नमेंट जॉब करते हैं ना जितने लोग भी, वहाँ पर थोड़ा बहुत नेग्लिजेंसी होता है, थोड़ा ऊपर नीचे करते हैं, लेकिन प्राइवेट में क्या होता है थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा जो है यहाँ एक्टिव रहना पड़ता है। तो ये तो लंबे समय के लिए काफ़ी अच्छी कंपनी है यहाँ पर। ये है नितिन स्पिनर, जिस कंपनी का ना वैल्यूएशन थोड़ा अच्छा है, प्रमोटर्स के पास देख सकते हो लगभग फिफ्टी सिक्स परसेंट है। फॉरेन वालों ने पहले तो ज़ीरो परसेंट था, अभी इन्होंने थोड़ा बहुत इंटरेस्ट दिखाया है, लाखों करोड़ों माल उठाना स्टार्ट किया है। डोमेस्टिक वालों के पास तो देख सकते हैं सिक्स परसेंट है, जो कि अच्छा है। कंपनी के पास थोड़ा बहुत कैश फ्लो भी देखने को मिल रहा और इस कंपनी का वैल्यूएशन थोड़ा अच्छा है, दिखने में थोड़ा बहुत अच्छा है। लगभग हज़ार दो हज़ार करोड़ के आसपास कंपनी का Market कैप देखने को मिलेगा। इसने भी सात सौ आठ सौ परसेंट के आसपास रिटर्न दिया, इसने तो पहले भी बहुत बहुत तेज़ी से भागा और उसके बाद देख सकते हो फिर गिरते हुए नजर आया। तो ये जितना भी मैंने आपको स्क्रीनशॉट, देखो Trident के बारे में मैं डिस्कस नहीं करूंगा, ऑलरेडी इसके बारे में मैंने लगभग फोर्टी फाइव या सिक्सटी वीडियो बना रखा हूँ, तो बार बार बताऊंगा तो आपको भी इरिटेट फील होगा, जिसके बारे में नहीं बताया उसके बारे में बता रहा हूँ। तो ये लगभग पूरे फिफ्टीन है जहाँ पर मैंने आपको बोला कि स्क्रीनशॉट ले लो, ज़्यादा बेटर होगा। तो पूरे ऐसे पंद्रह कंपनी है जिसको बेनिफिट देखने को मिलेगा। आप इशारे के तौर पर जो आपको अच्छा लग रहा, जो भी आपको अच्छा लग रहा, वो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। और आने वाले पाँच सालों में ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा महंगा होते हुए नजर आ सकते हैं, कोई भी स्टॉक्स मैं आपको बोल रहा हूँ यहाँ पर। तो बच्चे कुछ स्टॉक जो है मैं दूसरे वीडियो में कंटिन्यू करने की कोशिश करूँगा, क्योंकि आजकल हॉलीडेज बहुत है Market के लिए। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो, अपने डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो आप अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आप N S C, B S E, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं है। जो चार्जेस वगैरह हैं वो तो बहुत ही छोटे हैं। Demat account free, delivery charges free, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंटरनेट में जो हर जगह देखने को मिलता है। और यहाँ मैं आपको बता दूं एंजल अब नंबर वन बन चुका है, एंजल वन हो चुका है, नंबर वन स्टॉक ब्रोकर्स आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ रहता है, दोनों। देखो भाई अनजान जगह पर डीमेट अकाउंट ओपन ना करो, कारो ब्रोकर जैसे लोग फ्रॉड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक वॉच लिस्ट बना के बताया जाता है, short term, long term, intraday, future option, Nifty, bank Nifty, कुछ भी यहाँ पर आपको बताया जाता है कि भाई ये कैसे क्या करना है नहीं करना है, आपको हेल्प के तौर पर बताया जाता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपने डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं।